Hello friends, welcome to KVS PRT science. आज का हम अपना टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है Work, Energy & Power। याद रखना कि एनर्जी कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी जो कि आपके सिलेबस में दिया गया है, और इस टॉपिक के अंतर्गत आज हम क्या-क्या पढ़ेंगे। आज हम पढ़ेंगे Work क्या होता है, कैसे ये, आ, किस तरह किस प्रकार के होते हैं और ये कैसे कन्वर्ट होता है एनर्जी में, और एनर्जी के क्या-क्या पार्ट्स हैं, जिसमें एक पार्ट हम पढ़ेंगे काइनेटिक एनर्जी। तो इतना हम अपने आज के इस सिलेबस में पढ़ेंगे दोस्तों। और स्टार्ट करने के पहले मैं आप सबको दिखाना चाहता हूं कि किस तरह से हम अपने सिलेबस के अंतर्गत क्या-क्या चीजों को पढ़ेंगे। KVS prt syllabus जो कि मैंने आपको यहां तक पिछले वीडियो में कंप्लीट करा दिया है। ये पूरा सिलेबस जो कि मैं घेर रहा हूं, अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये सिलेबस को मैंने आपको पिछले वीडियो में कंप्लीट करा दिया है। इतना फिजिक्स हमारी खत्म हो चुकी है। सिर्फ इस एक टॉपिक के लिए, इस एक शब्द की वजह से आप, आप देखोगे कि एनर्जी से लेकर के दो क्वेश्चन आए थे। एक आया था कि, अ, पावर और अपान टी ये किसकी यूनिट होती है, या कह सकते हो कि इसको पूछा गया था वाट सेकेंड, अ, ठीक है, वाट सेकेंड जो होती है ये किसकी यूनिट होती है। एक क्वेश्चन आपका ये आया था यहां से। फिर उसके बाद कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से भी एक क्वेश्चन आया था। तो आप देखो अगर वाट के बारे में देखोगे तो ये पावर से रिलेट करता है, एंड पावर तभी आप पढ़ पाओगे जब power is equals to W upon T होता है, ठीक है। तो वाट सेकंड तभी बनेगा जब पावर मल्टीप्लाई बाई टी होगा, तभी तो वाट सेकंड बनेगा। तो इसका मतलब हमें क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा, पावर पढ़ना पड़ेगा, Work पढ़ना पड़ेगा, एंड साथ ही साथ चूंकि सिलेबस में एनर्जी दिया गया है तो एनर्जी पढ़ना पड़ेगा। तो I hope दोस्तों अगले दो से वी-, दो वीडियो में मैं आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर फिनिश कर दूंगा। कॉन्सेप्ट फिनिश होने के बाद हम लोग फिर आपके फोर्स का एक पूरा का पूरा क्वेश्चन आंसर सीरीज को लेके आएंगे, वो हम लोग कंप्लीट करेंगे। एंड फिर इस टॉपिक से रिलेटेड भी एक सीरीज लेके आएंगे, एक वीडियो लेके आएंगे, उसको भी हम लोग करेंगे, ठीक है। एंड एक और वीडियो आपका ही आएगी जो कि सिंपल मशीन आती है, जिसमें आप पढ़े होगे, जिसे सिंपल मशीन का उदाहरण मैं आपको दे दूं, जिसे हिंदी में आप उत्तोलक सुने होगे, उत्तोलक, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे इस सिंपल मशीन में। अब ये तीन श्रेणी का होता है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड। बहुत ही सिंपल फॉर्मूले से मैं ये पूरा का पूरा एक ही वीडियो में कंप्लीट करूंगा और कोशिश करूंगा कि आपके उसी वीडियो में ही इसके क्वेश्चन आंसर को भी मैं करा दूं। तो आप रेडी रहिए, अगले चार से पांच वीडियो में आपकी पूरी फिजिक्स कंप्लीट होने वाली है। फिजिक्स के बाद हम लोग पढ़ेंगे, फिजिक्स जैसे ही कंप्लीट होगी फिर इसको कुछ दिन के लिए स्टॉप करेंगे, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद हम अपने इंग्लिश को स्टार्ट करेंगे और इंग्लिश के कम से कम दो से तीन टॉपिक खत्म करने के बाद, ठीक है, इसी तरह से कुछ टॉपिक्स खत्म करने के बाद फिर हम अपनी केमिस्ट्री स्टार्ट करेंगे और फ-, केमिस्ट्री स्टार्ट कर खत्म करने के बाद फिर अपनी इंग्लिश को थोड़ी स्टार्ट करेंगे, जिससे हमारी कोई भी चीजें भूले ना हमें और चीजें हमें याद रहें। तो फिर इंग्लिश को कंप्लीट कर लेने के बाद कोशिश करूंगा कि मैं कंप्लीट कर लूं, उसके बाद हम अपनी बायोलॉजी को स्टार्ट करेंगे और इस तरह से हमारी पूरी सीरीज खत्म हो जाएगी। एंड साथ ही साथ एक और प्लान मैं आपको समझा देना चाहता हूं कि अभी हम लोग पूरा फोकस कॉन्सेप्ट पे करेंगे, बहुत ही ज्यादा फोकस कॉन्सेप्ट पे करेंगे।
क्योंकि देखो दोस्तों, आप चाहे जितना भी आपके पास जानकारी हो, अगर आपका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है तो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आप कर नहीं पाओगे, चाहे जितना फार्मूला आप रट लो, ठीक है। और हमें कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, और जब तक कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट नहीं होगा, आपको कितनी भी क्वेश्चन की सीरीज करा दी जाए आपको कुछ नहीं समझ में आने वाला, क्योंकि ये रट के पास होने वाला एग्जाम नहीं है, आप सबको पता है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे Work. देखो अब Work दो चीजों पे डिपेंड करता है। मैं अगर डायग्रामेटिकली समझाऊं, ध्यान से समझना, हमने इसके पहले पढ़ा था मोशन, मेरी बातों को ध्यान से समझना और जो मैं लिख रहा हूं उसको समझते रहिएगा। मोशन की वजह से कोई भी जो हमारा बॉडी होता है या ऑब्जेक्ट होता है या कह सकते हो जो भी वस्तु होता है, वो एक गति में रहता है, या दूसरी पोजीशन हम इसी मोशन की पढ़े थे जिसको हम रेस्ट कहते हैं। बिल्कुल ध्यान से समझते रहिएगा, ठीक है। अब मोशन तभी उत्पन्न हो सकती है, जैसे मान लो कि कोई चीज अगर एक बस है, ठीक है, अगर एक बस है और वो खड़ी है, ठीक है, बस क्या है, खड़ी है, तो बस में मोशन तभी आ सकती है जब हम इस पे कोई फोर्स अप्लाई करें। जब आप बस को स्टार्ट करते हो ना, तो उसमें क्या होता है, एक फोर्स अप्लाई होता है। तो जब आपका फोर्स अप्लाई होता है तब इसमें मोशन आती है। और ध्यान देना, अगर ये बस चल रही है, अगर ये बस क्या कर रही है, मूव कर रही है, ठीक है, तो इसको रोकने के लिए हमें क्या करना होता है, ब्रेक अप्लाई करना होता है। और ये ब्रेक भी एक तरह का क्या होता है, फोर्स होता है, ठीक है। अच्छा, आप देखना ध्यान से कि जब हम रोक रहे हैं, मूव करने के बजाय हम क्या कर रहे हैं, उसको रेस्ट पोजीशन में ला रहे हैं, या वो रेस्ट में है उसको हम मूव करा रहे हैं, तो दोनों सिचुएशन में हम फोर्स को अप्लाई कर रहे हैं। तो हमने मोशन के बाद फोर्स पढ़ा था। अब ध्यान देना थोड़ा सा कि जब हम फोर्स पढ़ लिए फिर मोशन पढ़ लिए, तो एक चीज और आती है, जब हम फोर्स और मोशन को सब कुछ कर रहे हैं, यानी अब किसी चीज पे आप अगर बल लगा रहे हो तो आप काम तो कर रहे हो ना, इसके लिए क्या होना चाहिए आपके अंदर, एनर्जी होनी चाहिए। ध्यान समझ समझना कि आप काम कर रहे हो, काम करने के लिए क्या होनी चाहिए, एनर्जी होनी चाहिए। अब एनर्जी इन द सेंस तो आप दो चीजों में चले जाते हो, एक लिविंग बीइंग्स के अंतर्गत, जैसे हमारे जो इंसान होते हैं इनके पास किस तरह की एनर्जी होती है, और हमारी जो मशीन होती हैं इनके पास किस तरह की एनर्जी होती है। अब ये दो चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। तो जो मशीन होती है उस एनर्जी को हम क्या कहते हैं, पावर कहते हैं, ठीक है। जैसे आप लोग सुने होंगे कि मशीन जब कोई खरीदने जाता है ना तो 746 वाट ऐसे करके सब लोग पूछते हैं कितने वाट का है या कितनी पावर है इसकी। कोई भी मशीन जब कोई खरीदने जाता है तो उसकी पावर के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। इसी तरह से जब हम इंसानों की या किसी भी जिसमें जान होती है या कह सकते हो जो सजीव होते हैं, ठीक है, इनकी जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं इनमें एनर्जी कितनी है। क्लियर हुआ दोस्तों? तो इसीलिए हम एनर्जी पढ़ने वाले हैं। उसका रीजन सबसे बड़ा ये है कि हम ध्यान से यहाँ पे पावर और एनर्जी को एक दूसरे से रिलेट कराएँगे, लेकिन एनर्जी किसके अंदर पढ़ेंगे? एनर्जी पढ़ेंगे इंसानों के अंतर्गत और पावर पढ़ेंगे मशीनों के अंतर्गत। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा गया है, work is done when a living being have energy. काम तभी किया जा सकता है जब किसी सजीव के अंतर, अंदर में क्या हो, एनर्जी हो। याद रखना बहुत कॉन्सेप्चुअल चीज लिखा है यहाँ पे। And work is done when a machine have power. काम किसी मशीन के द्वारा तभी किया जा सकता है जब उसके अंदर क्या हो, पावर हो। और काम किसी एनर्जी के द्वारा तभी किया जा सकता है जब उसके अंतर्गत क्या हो, सॉरी, काम किसी, अ, सजीव के द्वारा तभी किया जा सकता है जब उसके अंदर क्या हो, एनर्जी हो। क्लियर? सो दैट्स वाई हम Work के साथ साथ एनर्जी को भी पढ़ेंगे, पावर को भी पढ़ेंगे। Is it clear? Okay, आगे बढ़ते हैं। अब आता है कि हमारे डेली लाइफ में, किसमें, हमारे डेली लाइफ में किस तरह के काम को हम काम मानते हैं और किस तरह के काम को हम काम नहीं मानते हैं। अगर हम साइंटिफिकली देखें, ध्यान से समझना, मैंने एक शब्द इस्तेमाल किया है, अगर हम साइंटिफिकली देखें, ठीक है, अगर हम साइंटिफिकली देखें तो हम क्या करेंगे कि किस चीज को हम काम मानते हैं और किस चीज को हम काम नहीं मानते हैं, इसके ऊपर हम फोकस करेंगे। ठीक है, number first, you climb a stair to go on next floor. आप अगर एक सीढ़ी चढ़ रहे हो, ठीक है, किसके लिए, जब आप अगले फ्लोर पे जाने के लिए सीढ़ी चढ़ रहे हो, then you can say that कि Work हैज बीन डन, या कह सकते हो Work is done, काम किया गया है। ठीक है, but you push a huge rock, अगर तुम एक बड़ी सी प-, चट्टान को या पत्थर को पुश कर रहे हो, and it's no, it's have no displacement, और वो हिल तक नहीं रही है, मतलब वो अपनी जगह को नहीं छोड़ रही है, then you can say that कि काम नहीं हुआ है। लेकिन अगर हम अपनी नॉर्मल डेली लाइफ में देखें तो अगर आप एक जैसे माउंटेन द माझी मैन देखे हो, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, है ना। तो कहा गया है कि अगर वो रास्ता नहीं बना पाता तो साइंस ये प्रूव कर देता कि तुमने काम ही नहीं किया। अच्छा, वो सालों से काम कर रहा था, है ना, वर्षों से काम कर रहा था, लेकिन अगर वो रास्ता नहीं बना पाता, इसका मतलब क्या हुआ कि जो रॉक थी उसको डिस्प्लेस नहीं कर पाता, तो हम साइंस हमारा जो है ना वो ये प्रूफ कर देता कि तुमने काम ही नहीं किया। अच्छा भैया, वो करते करते बूढ़ा हो गया था, आप सोच के देखो वो तब भी रास्ता बना नहीं पाया था दोस्तों। रास्ता बना कब? जब लोगों को लगा कि थोड़ी दूरी कम हुई है, तब लोगों को एहसास हुआ कि अगर ये पूरी रॉक हटा दी जाए देन दूरी क्या हो जाएगी, पूरी की पूरी कम हो जाएगी। तो ये ध्यान देना है कि displacement is the most important work word for work. Displacement जो होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है। नोट कीजिए अपनी नोट्स में कि Work से संबंधित यानी related to work the word displacement is the most important for work. ठीक है, तो the word displacement जो है यानी कि हमारा जो विस्थापन होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब देखिए मैं इसको और एग्जांपल से समझाता हूं। अगर आप किसी जगह खड़े हो, ठीक है, अगर आप केवल स्टैंड हो और वहां दिन भर खड़े रहते हो, आपकी पूरी एनर्जी खत्म हो जाती है। ध्यान से समझना, आपकी पूरी एनर्जी खत्म हो जाती है, बट आप वहां से हिलते नहीं हो तो आप काम नहीं कर रहे हो। दूसरी चीज, अगर आप अपने सिर पे बोझा भी लेके खड़े हो, सिर पे बोझा इन the sense की अगर आप सिर पे अपने वेट लेके खड़े हो, तो अगर आप मूव नहीं कर रहे हो, डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है आपका, तो आप समझ लो आप Work नहीं कर रहे हो। अंडरस्टैंड? It means that कि जब हम सीढ़ी पे चढ़ रहे हैं तो हम कहाँ जा रहे हैं, नेक्स्ट फ्लोर पे। मतलब हम अपनी लास्ट पोजीशन को छोड़ करके, जैसे मान लो आपकी सीढ़ी है, ठीक है, आपकी कुछ इस तरह से सीढ़ी है और ये आप टॉप फ्लोर पे यहाँ पे जाओगे और इस पे जाने के लिए आप क्या इस्तेमाल कर रहे हो, आप देखो अपनी लास्ट पोजीशन से आप जब चलना शुरू कर रहे हो यहाँ से ना, तो फर्स्ट टाइम आप यहाँ पे जाओगे, फिर उसके बाद यहाँ पे जाओगे, फिर उसके बाद यहाँ पे जाओगे। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, आप देखो आपका स्टार्टिंग पोजीशन यहाँ था और आप एंड पोजीशन पे यहाँ पे हो, तो आपने डिस्प्लेस किया, आपने क्या किया, डिस्प्लेस किया, डिस्प्लेसमेंट हुआ आपके साथ, तो इसलिए हम कह रहे हैं कि काम हुआ है। लेकिन इस कंडीशन में अगर एक रॉक है खूब बड़ी सी, ठीक है, और उसको एक इंसान है जो क्या कर रहा है, जो पुश कर रहा है, जो इसको पुश कर रहा है, तो ये हिल तक नहीं रही है, तो हम कह सकते हैं कि ये काम नहीं कर रहा है, ये जो इंसान है ये काम नहीं कर रहा है। क्लियर हुआ? तो it means that कि जब तक डिस्प्लेसमेंट नहीं आएगा दोस्तों तब तक हम कह सकते हैं कि काम नहीं हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, अगर आप एक पेड़ पर चढ़ रहे हो, मैंने क्या बताया कि देखो अब, अब अगर पेड़ की बात करोगे तो आप मान लो अगर एक पेड़ पे चढ़ रहे हो, ठीक है, आप एक पेड़ पे चढ़ रहे हो, ठीक है, तो पेड़ पे चढ़ रहे हो आप, और साथ ही साथ ये एक चीज ध्यान देना कि जब आप इस पेड़ पे चढ़ रहे हो, ठीक है, कोई इंसान है जो इस पेड़ पे चढ़, चढ़ रहा है, तो ये यहाँ पे था और मूव कर रहा है, अगर ऊपर तक मूव कर रहा है तो ये जो हाइट है, ये जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, इसी की वजह से हम कह सकते हैं कि Work is done, ठीक है, काम जो है वो किया जा रहा है। तो ये हमें ध्यान देना है कि जब हम कोई भी इंसान पेड़ पे चढ़ रहा है, सीढ़ी पे चढ़ रहा है, तो उसकी वजह से जो काम है ना वो किया जा रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, अगर you stand and no displacement, जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आप खड़े हो, ठीक है, अगर आप सिर्फ चुपचाप खड़े हो, आपके सिर पे कुछ बोझ भी रख दिया जाता है, ठीक है, कुछ सामान भी रख दिया जाता है आपके सिर पे, यानी वेट रख दिया जाता है, और आप मूव नहीं कर रहे हो, it means आप Work नहीं कर रहे हो। लेकिन आप कहोगे सर एनर्जी तो लॉस हो रही है, तो energy not proportion to work, याद रखना डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए आपके उसमें, क्या होना चाहिए, डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, ठीक है। और देखते हैं हम लोग ध्यान से, तो अगर आप आगे देखोगे तो आपको एक कॉन्सेप्ट निकलेगा, वो क्या है, Work has been done when, दो कंडीशन है, a force should be act on an object. अब जैसे मान लो कोई एक ऑब्जेक्ट है, जैसे मैंने शुरू शुरू में ही बताया आपको, एक बस है, ठीक है, बस खड़ी है, इसको मोशन में लाने के लिए हमने इस पे क्या अप्लाई करना है, फोर्स अप्लाई करना है। क्या अप्लाई करना है, फोर्स अप्लाई करना है। और अगर उस फोर्स से, अब मान लो ये बस खड़ी है और कोई बच्चा छोटा सा पुश कर रहा है तो ये हिलेगी नहीं, लेकिन जब दो चार लोग बड़े-बड़े पुश कर रहे हों और अगर ये बस मूव कर गई, यहां से इसकी पॉइंट है और यहां तक चली गई, तो ये हुआ डिस्प्लेसमेंट। किसी भी फोर्स की वजह से अगर उसमें मूवमेंट आ रहा है, then हम कह सकते हैं कि ये लोगों ने क्या किया है, काम किया है। तो सबसे पहली कंडीशन क्या है कि हमें उस ऑब्जेक्ट पे क्या अप्लाई करना होता है, फोर्स अप्लाई करना होता है। The second is and most important condition is that the object must be displayed. जो ऑब्जेक्ट होता है उससे डिस्प्लेस होना चाहिए, मतलब वो अपनी जगह को क्या करे, डिस्प्लेसमेंट करे। एंड खास करके कुछ ऐसे बच्चों के लिए बहुत ही हम्बली रिक्वेस्ट है कि देखो आपको हिंदी भी 20 नंबर की देनी है, ध्यान से समझना, हिंदी कितने की देनी है, 20 नंबर की। भाई जनरल पार्ट में भी 10 नंबर आता है एंड आपके स्पेशल सब्जेक्ट कंसर्न में भी 10 नंबर आता है, एंड इंग्लिश भी 20 नंबर की देनी है। Then आपको दोनों सब्जेक्ट में जब यहाँ पे गवर्नमेंट नहीं कोई, अ, हेर फेर कर रही या कह सकते हो कि आंख मिचोली नहीं खेल रही है गवर्नमेंट इसमें, then आपको दोनों सब्जेक्ट में अच्छा होना चाहिए। यानी कि मैं अगर हिंदी में पढ़ा रहा हूँ कभी-कभी तो आपको हिंदी भी समझ में आनी चाहिए, अदरवाइज मैं इंग्लिश में पढ़ा रहा हूँ तो आपको इंग्लिश भी समझ में आनी चाहिए। समझ में आ रही बात? तो जो लोग हिंदी में पढ़ रहे हो वो इंग्लिश भी समझने की कोशिश करो, और जो इंग्लिश में पढ़ रहे हो वो लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग हिंदी भी समझने की कोशिश करो, ठीक है। एंड कभी ये शो ऑफ मत करो कि मुझे इंग्लिश आती है then I am the best, अब मुझे हिंदी आती है तो मैं बेस्ट नहीं हूं, ऐसा कभी शो ना करो। Because हम कहाँ पे हैं, हम ऐसे देश में हैं जहां पे किसी भी चीज से भेदभाव नहीं किया जा सकता है, वो सिर्फ और सिर्फ एक हिंदुस्तान है। सो इसी बात पे एक बार जरूर सब लोग कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखो एंड फटाफट इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों के पास शेयर करो, जिससे हमारे देश का भला हो सके, हमारे देश में कुछ ऐसे टीचर्स आ सकें जो उसको आगे बढ़ाएं, जो उसके कल्चर को आगे बढ़ाएं, जो उसकी, अ, जो भी संस्कृतियां हैं उनको आगे बढ़ाएं। क्लियर?
चलो अब मुझे फटाफट मुझे शेयर करो, फटाफट इस वीडियो को शेयर करो, क्योंकि फीस तो आपको कुछ देनी नहीं है। सो आप कम से कम एक शेयर तो कर ही सकते हो। एंड साथ ही साथ जितने लोग देख रहे हो तुरंत लाइक करो वीडियो को, अगर आपको समझ में आ रही है, नहीं समझ में आ रही है तो आपकी मर्जी है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो हम अगर आगे बढ़ेंगे तो हम देखेंगे यहाँ पे एक चीज लिखी गई है दोस्तों, we shall first consider the case when a force is acting in the direction of the displacement। ध्यान से समझना कि अगर क्या कर रहे हो, अगर आप एक रॉक ले लो या कह सकते हो कि कोई भी एक पत्थर ले लो, अगर इसको एक इंसान जो है ना वो क्या कर रहा है, पुश कर रहा है, क्या कर रहा है, पुश कर रहा है, ढकेल रहा है, और ये रॉक पहले यहाँ थी, अभी मूव करके कहाँ आ गई है, यहाँ आ गई। तो ये जो डिस्प्लेसमेंट है, ठीक है, चूँकि हमने फोर्स इसी डायरेक्शन में दिया है तो डिस्प्लेसमेंट भी इसी डायरेक्शन में हो रहा है। इन दिस कंडीशन, ध्यान से समझना, इन दिस कंडीशन जब ये केस होता है तब हमारा काम क्या होता है, वो ध्यान से समझना, मैं आपको सिंपल क्लियर बता रहा हूँ। अगर फोर्स के ही डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है, मतलब बल के ही दिशा में विस्थापन है, बल के दिशा में ही विस्थापन है, तो हम कहेंगे कि ये जो Work हो रहा है, ये जो Work हो रहा है ये पॉजिटिव होता है। क्या होता है? पॉजिटिव होता है। बहुत ध्यान से समझना। जैसे Work is equals to force into S, S means जो आपकी दूरी तय की जा रही है इस ऑब्जेक्ट के द्वारा, उसके बारे में बात की जा रही है। नेक्स्ट होता है इसका मात्रक क्या होता है या इसकी यूनिट क्या होती है। तो फोर्स की यूनिट क्या होती है? न्यूटन होती है, हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था। एंड दूरी की यूनिट क्या होती है? मीटर होती है। सो दैट्स वाई इसकी इसकी यूनिट क्या हो गई? न्यूटन मीटर हो गई, ठीक है। अब बात आती है कि एक जूल काम क्या होता है। तो एक जूल कार्य क्या होता है, ध्यान से समझना। One joule is the amount of work done on an object when a force of one newton displace displaces it by one meter along the line of action of the force. ध्यान से समझना, line of the action of the force मतलब बल के ही दिशा में अगर एक न्यूटन बल लगाया जा रहा है और वो एक न्यूटन किसी भी वस्तु को एक मीटर तक की डिस्प्लेसमेंट कर देता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, एक जूल कार्य कहते हैं। मैं आपको बड़ा क्लियरली, यहाँ पे कुछ जादू नहीं लिखा गया, ध्यान से समझो। इसकी मात्रक क्या हो गई, न्यूटन हो गई, उसकी मात्रक मीटर हो गई। तो जब, जब भी आपसे पूछा जाए एक जूल बराबर क्या, तो सिंपल सा one newton into one metre. It means that कि अगर किसी भी ऑब्जेक्ट पे एक न्यूटन का हम फोर्स लगा रहे हैं, जैसे मान लो ये ऑब्जेक्ट है और इस पे हम एक न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर रहे हैं इसी डायरेक्शन में, और इसी डायरेक्शन में क्या हो जाए, इसी डायरेक्शन में क्या हो जाए, वन मीटर ये डिस्प्लेस कर जाए। कितना डिस्प्लेस करे, वन मीटर। ध्यान रखना वन मीटर से कम भी नहीं, वन मीटर से ज्यादा भी नहीं, कितना डिस्प्लेस करे, only one metre. Then we can say that it is one joule.
कितने, कितना काम किया गया है, वन जूल, ठीक है। अब जूल जो थे ये एक वैज्ञानिक थे, यानी एक साइंटिस्ट थे, सो that's why उन्हीं के नाम पे काम का जो Work का जो, जो आप कह सकते हो कि उसकी जो यूनिट रखी गई है वो क्या रखी गई, जूल रखी गई। आगे देखते हैं, तो लिखा गया है, अब हम एक और कंडीशन कंसीडर करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि पहला तो हमने ये किया कि अगर कोई बॉडी है, मान लो जो अगर कोई रॉक है और इसको कोई इंसान अगर पुश कर रहा है, कोई क्या कर रहा है, पुश कर रहा है, तो इस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई कर रहा है और इसी डायरेक्शन में इसका मूवमेंट हो रहा है, यानी डिस्प्लेसमेंट जो है, यानी यस बराबर जो हमारी दूरी है वो भी इसी डायरेक्शन में ये रॉक ट्रेवल कर रही है, ठीक है। अब क्या होता है कि आपका जो फोर्स है, ठीक है, ये अपोजिट डायरेक्शन में रहे और जो ट्रेवलिंग है वो अपोजिट डायरेक्शन में हो, ठीक है। जैसे देखो ये इधर से ही फोर्स कर रहा है, अगर यही इंसान यहाँ खड़े होके इसको खींच रहा होता तो ये अलग से डायरेक्शन में जाता। जैसे यहाँ पे क्या लिखा है, we shall consider another case when the force is acting in the opposite direction of displacement। तो बहुत सिंपल सी बात है, जब अपोजिट डायरेक्शन में ये फोर्स अप्लाई होगा और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा होता है, तो ऐसी कंडीशन में जो हमारा एफ है वो माइनस में रिप्रेजेंट हो जाता है, ठीक है। जैसे सॉरी, जो डिस्प्लेसमेंट है वो माइनस में हो जाती है, क्योंकि फोर्स के पास कोई भी कह सकते हो डायरेक्शन नहीं होती है, सो ये ध्यान से समझना। तो जो हमारी यस है डिस्प्लेसमेंट वो माइनस में हो जाएगी और उसे हम क्या कहेंगे, माइनस एफ एस। अब लिखा गया है, जैसे हिंदी में पढ़ लो एक बार, हम एक और स्थिति पर विचार करेंगे जब बल विस्थापन के विपरीत दिशा में कार्य कर रहा हो तो उस समय हमारा जो Work होता है वो क्या होता है, माइनस में हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे दिया गया है an object having a capability to do work. अब देखो एनर्जी के बारे में हम लोग आ जाते हैं। मैंने क्या बताया कि एनर्जी क्या होती है उसको देखना जरूरी है, ठीक है। An object having a capability to do work is said to possess energy. जैसे हिंदी में क्या कहते हैं, कार्य करने की क्षमता रखने वाली एक वस्तु में ऊर्जा होने की बात कही गई है। ध्यान से समझना इस चीज को कि जिसके अंदर जितना कार्य करने की क्षमता होती है, हम कहते हैं कि उसके अंदर उतना ज्यादा ऊर्जा होती है, ठीक है। अब ये ऊर्जा आती कहाँ से है, बिल्कुल ध्यान से इस चीज के बारे में भी हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, बस ध्यान से सुनना आप लोग, ठीक है। तो ये दूर, ये जो ऊर्जा आती है आपके सामने, यानी ये जो एनर्जी आप उस बॉडी के अंदर आती है, वो दो कारणों से आती है। एक तो आती है कि अगर वो मूव कर रही है तो उसके अंदर एनर्जी आती है। जैसे मान लो कोई बस चल रही है, अगर कोई बस खड़ी है और फिर कोई इंसान इससे आके टकराता है, बिल्कुल ध्यान से समझना, अगर कोई बस खड़ी है और एक इंसान खड़ा है तो कभी भी इसका एक्सीडेंट नहीं हो सकता। लेकिन इन दोनों में से अगर कोई भी मूव कर रहा है तो इसके अंदर एनर्जी आ जाती है। जैसे मान लो एक बस अगर है जो कि खड़ी है, जो कि क्या है, खड़ी है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, और एक इंसान है जो खड़ा है, ठीक है। अब इस कंडीशन में क्या होता है कि कोई टकराएगा नहीं, कोई लॉस नहीं होगा। लेकिन अगर बस थोड़ा भी मूव कर रही है और इंसान खड़ा है, देन ये इसका लॉस कर सकता है। दूसरी चीज, अगर इंसान केवल दौड़ रहा है और आके बस से टकरा जा रहा है तो भी लॉस हो सकता है। इट मीन्स दैट जब भी मूव होगा, मूवमेंट होगा, तो वहां पे एनर्जी होगी। Now let us consider second case. क्या होता है कि अगर एक पत्थर को आप कुछ ऊंचाई पर ले जाकर के छोड़ दो, ध्यान से समझना, एक पत्थर है जो कि जमीन पर रखा है, ठीक है, यहाँ पे, और आपने इसे क्या किया, यच ऊंचाई पर ले गया और आपने क्या कर दिया, अब यहाँ पे ले जाके आपने छोड़ दिया, तो ये नीचे क्यों गिर रहा है भाई? नीचे जाना ही नहीं चाहिए ना। इस इट मीन्स दैट कि जब हम इसे ऊंचाई पे ले गए, लेट्स थिंक, मैंने आपको फिजिक्स के बारे में पढ़ना सिखाया था पहले ही वीडियो में, फिजिक्स पढ़ी कैसे जाती है, जब तक इमेजिनेशन नहीं करोगे फिजिक्स पढ़ नहीं सकते हो। मैंने क्या बताया कि जब आप इस पत्थर को यच ऊंचाई पर ले जाओगे, ठीक है, यच हाइट पर ले जाओगे, तो इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी आ जाती है। पोटेंशियल मतलब क्योंकि हम इसे उठा के ले गए हैं और हमने जो काम किया है, यानी कि आप अगर काम कर रहे हो तो भाई आप ग्रेविटी के अपोजिट साइड में काम कर रहे हो, और इसी ग्रेविटी के अपोजिट साइड में किया गया कार्य जो होता है वो इस पत्थर के अंदर पोटेंशियल एनर्जी के रूप में आ जाता है, रखा जाता है, ठीक है। अब बात क्या होती है कि जैसे ही हम इसको यहां से छोड़ते हैं तो इसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करना शुरू होती है और पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज करना शुरू होती है। बट नेबर, ध्यान से समझना, kinetic energy and potential energy इनका जो सम होगा ये किसी भी पॉइंट पे डिफरेंस नहीं होगा या डिफरेंट नहीं होगा, ये आपको ध्यान देना है। क्लियर? आगे लिखा गया है the energy possessed by an object in thus measured in terms of the capacity of doing work. तो एनर्जी को पता है, एनर्जी को जो है ना वो आप कह सकते हो कि कितना किसी के अंदर कार्य करने की क्षमता है, उसी को हम एनर्जी कहते हैं, ठीक है। किस रूप में मेजर की जाती है? कैपेसिटी ऑफ डूइंग Work, किसी भी, किसी भी इंसान के या वस्तु के अंदर कितना कार्य करने की क्षमता है, उसी के बेस पे हम उसके अंदर की एनर्जी को डिसाइड करते हैं। नाउ आप लोग जब पढ़ोगे तो आप लोगों को एक फिजिक्स सॉरी बायोलॉजी के अंदर आपको एक टॉपिक दिया गया है रिसोर्सेस। जब आप देखोगे वहां पे तो रिसोर्सेस दिया गया है एंड एनर्जी के कुछ रिसोर्सेज हैं हमारे पास जो है सन। ध्यान से समझना, sun is the biggest resource of the energy. Sun जो होता है वो सबसे बड़ा सोर्स होता है क्या करने के लिए, एनर्जी का।
नेक्स्ट है न्यूक्ली ऑफ एटम्स, जिसे कहा जाता है परमाणुओं का नाभिक जो होता है उसके अंदर भी होता है। भाई सन जो होता है वो हीलियम और हाइड्रोजन से बनकर मिलकर बना है और ये परमाणु ही होते हैं और इसके नाभिक में बहुत ज्यादा एनर्जी होती है, ठीक है। इस सन के नाभिक में क्या होती है, बहुत ज्यादा एनर्जी होती है। टाइड्स का मतलब होता है ज्वार और भाटा, ठीक है। टाइड्स का मतलब क्या होता है, ज्वार भाटा। जैसे देखते होगे नदी होती है ना, अब ज्वार भाटा का मतलब समझना, अगर एक नदी है, ठीक है, तो उस नदी है या समुद्र है तो उसमें देखते होगे ऐसे ऐसे लहरें आती हैं, ठीक है। तो जब ये लहरें ऊपर होती हैं तो इसे हम ज्वार कहते हैं। क्या कहते हैं, ज्वार कहते हैं। और जब ये लहरें नीचे होती हैं तो इसे हम क्या कहते हैं, भाटा कहते हैं। याद रखना दोस्तों, मैं कुछ भी अगर आपके वीडियो में बता रहा हूं ना, और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मैं कुछ फालतू बता रहा हूं तो आपको बहुत गलत लग रहा है, क्योंकि मैं साफ-साफ बता दूं ये आपके जियोग्राफी का टॉपिक है एंड ये सारी चीजें आपको आनी चाहिए। सो आप लोग लगे रहिए, पढ़ते रहिए, नोट करते रहिए। अगर मेरा एक भी शब्द अलग से कहीं बोला जा रहा है तो उसका कनेक्शन कहीं ना कहीं से जरूर है, ठीक है। नेक्स्ट है, ये चूंकि ये चारों चीजें आपके एनसीईआरटी के बुक में दिया गया तो आपसे पूछ भी सकता है द कॉन्सेप्चुअल बेस। अब याद रखो कॉन्सेप्ट में अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन करवाता ना और मैं आपसे सिर्फ इतना लिख के देता find out the in in the following options what is the source of energy, तो आपको एक ही ऑप्शन फाइंड आउट करना होता। लेकिन यहाँ पे देखो मैंने चारों सोर्स ऑफ एनर्जी के बारे में बताया जो कि आपके एनसीईआरटी में दिया गया है। सो हमें फोकस करना है इस पे। तो ध्यान रखना कि ये तीन है, एक सन हो गया, न्यूक्लियर ऑफ एटम्स हो गया, टाइड्स हो गया एंड इंटीरियर ऑफ अर्थ। ध्यान रखना कि पृथ्वी के आंतरिक भाग के अंदर भी एनर्जी होती है। अब कैसे एनर्जी होती है ध्यान समझना, इसी एनर्जी की वजह से हम क्या झेलते हैं, हम भूकंप झेलते हैं। क्या झेलते हैं, भूकंप झेलते हैं, ठीक है। इसी एनर्जी की वजह से, इसी आंतरिक एनर्जी की वजह से आप देखे होंगे कि पृथ्वी के अंदर भूकंप आता है। इसी आंतरिक एनर्जी की वजह से पृथ्वी की जो प्लेटें हैं वो सरक रही हैं और सरकने के कारण जो टेथीज सागर के ऊपर आप देखे हो, पहले टेथीज सागर के ऊपर आज जो हिमालय बन गया है वो इसी प्लेटों के सरकने के कारण बना है। तो हमारे जो पृथ्वी में परिवर्तन आता है, धरातल पर जो परिवर्तन आता है, ठीक है, जो सरफेस पे पर, आप चेंजेस देखते हो वो just because of its interior of energy, interior of earth. और इंटीरियर ऑफ अर्थ के अंदर भी क्या होती है, एनर्जी होती है। और इसी के कारण आप जो कोयल निकालते हो, जो भी कोयला निकालते हो, ठीक है, इसी के कारण जितने हम मिनरल्स निकालते हैं वो सब इसी के कारण होता है। जब आप जियोग्राफी पढ़ने जाओगे तो वहां पे सोर्स ऑफ एनर्जी आपको इस सब के बारे में बताया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों कि सोर्स ऑफ एनर्जी तो ये हो गया। अब काइंड्स ऑफ एनर्जी जितने कित-, कितने तरह की होती है, कि कितने कितने प्रकार की होती है, फॉर्म्स ऑफ एनर्जी, हमारी ऊर्जा कितने प्रकार की होती है। तो द वेरियस फॉर्म्स इंक्लूडेड, देखो मैं एक एक वर्ड्स आपको नोट करा रहा हूं क्योंकि यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज आपसे क्वेश्चन भी बन सकता है कि इनमें से कौन सी चीज एनर्जी के फॉर्म में होती है। यहाँ देखो कहीं भी एटसेट्रा नहीं लिखा होगा, साफ साफ लिखा है mechanical energy and mechanical energy को ही क्या कहा जाता है, potential energy plus kinetic energy. क्या कहा जाता है, potential energy plus kinetic energy, ठीक है। उसके बाद क्या लिखा है, हीट एनर्जी अलग होती है, केमिकल एनर्जी आप केमिस्ट्री में पढ़ोगे, इलेक्ट्रिक एनर्जी फिजिक्स में पढ़ना होता है, बट आपके सिलेबस में ये दिया नहीं गया है। हीट एनर्जी भी फिजिक्स में है और थोड़ा-थोड़ा केमिस्ट्री में भी मिलता है, इसलिए इसको भी हमें नहीं पढ़ना है क्योंकि सिलेबस में नहीं दिया गया है। लाइट एनर्जी इसको भी हमें नहीं पढ़ना है क्योंकि सिलेबस में लाइट दिया ही नहीं गया है, सो that's why हम इसको नहीं पढ़ेंगे। हमें सिर्फ सिलेबस में क्या पढ़ना है, potential energy and kinetic energy, जो कि मैकेनिकल एनर्जी के फॉर्म में होती है। ध्यान रखना इस चीज को, मैकेनिकल एनर्जी के फॉर्म में होती है। क्लियर? आगे देखते हैं तो काइनेटिक एनर्जी क्या होता है। Kinetic energy is the energy possessed by an object due to its motion. मैंने आपको बताया कि जो गतिज ऊर्जा होती है वो किसी भी ऑब्जेक्ट के मोशन में रहने के कारण जो ऊर्जा उसके अंतर्गत होती है, जैसे एक हमारा वही पुराना वाला बस है, अगर ये चल रहा है, अगर क्या कर रहा है, ये चल रहा है, तो इसके अंदर कौन सी ऊर्जा होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी। ध्यान से समझना, क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी। और इसी काइनेटिक एनर्जी की वजह से इसके अंदर जो पावर आती है, इसके अंदर जो क्या आती है, पावर, एक शब्द मैं देखो इस्तेमाल कर रहा हूं, क्या आती है, पावर आती है, जिसकी वजह से ये किसी भी सामने आए हुई चीज को नुकसान पहुंचा सकता है, या अगर इससे बड़ी चीज इसके सामने आ गई तो खुद को नुकसान पहुंचा सकता है। ठीक है, तो लिखा गया है गतिज ऊर्जा वह ऊर्जा होती है जो किसी वस्तु के पास उसकी गति के कारण होती है, उसे हम गतिज ऊर्जा कहते हैं। The next thing is over here कि the kinetic energy, the kinetic energy of the object increases its speed. लिखा गया है वस्तु की गतिज ऊर्जा उसकी गति को बढ़ा देती है। जो वस्तु की गतिज ऊर्जा होती है वो उसकी गति को क्या कर देती है, बढ़ा देती है। भाई सिंपल सी बात है, अगर इसके अंदर पावर लिख दिया जाए ना, काइनेटिक एनर्जी इसके अंदर आ जाए, जैसे मान लो एक पत्थर है, तुमने ऊपर से ले आके छोड़ दिया, ठीक है, तो इस समय इसके अंदर काइनेटिक एनर्जी नहीं होती है, लेकिन जैसे जैसे नीचे आता है उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम हो जाती है। तो इसी काइनेटिक एनर्जी की वजह से इसकी ऊर्जा जो होती है वो क्या होती है, बढ़ जाती है। अब वो अलग की बात है कि एक दूसरा रीजन ये भी होता है कि ग्रेविटेशनल की वजह से या ग्रेविटी की वजह से भी इसकी एनर्जी जो होती है इंक्रीज होती है, because वो अपनी तरफ खींचती रहती है, सो that's why ये इंक्रीज होती रहती है। ठीक है, तो आज हमें दिया गया है EK, EK means energy of kinetic, या कह सकते हो kinetic energy is equals to half M V square. देखो इसको आपको प्रूफ नहीं करना था, डिफाइन नहीं करना था, इसलिए मैंने आपके सामने प्रूफ नहीं कराया। आपको इस ऑप्शन से मतलब था, ये इस क्वेश्चन के या कह सकते हो कि इसके फॉर्मूले से मतलब था। अब देखो चूंकि हमने पढ़ा है कि एनर्जी का जो हमारा मात्रक होता है वो क्या होता है, जूल होता है। अभी मैंने आपको बताया वन जूल क्या होता है, वन जूल जो होता है वो वन न्यूटन मीटर के बराबर होता है, याद रखना, ठीक है। अब चूंकि वन जूल जो होता है एनर्जी के फॉर्म में होता है, ठीक है। अगले वीडियो में दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे पोटेंशियल एनर्जी के बारे में और उस इस काइनेटिक एनर्जी से लेके कुछ क्वेश्चंस को पहले हम लोग सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम पढ़ेंगे पोटेंशियल एनर्जी के बारे में, फिर हम पढ़ेंगे कंजन, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी जो कि हमारा टॉपिक है, एंड फिर हम पढ़ेंगे पावर के बारे में, ठीक है। तो इतनी चीजों को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you, thank you so much.